चलो भाई, पढ़ाई बहुत हो गई, बहुत बढ़िया पढ़ाई करी इतने महीने हमने, बहुत मेहनत करी हमने, तीन दिनों में भी बहुत मेहनत करी। अब क्या करें, अपने माइंड को थोड़ा सा रेस्ट दे, आठ दस पंद्रह बीस क्या करे भाई साहब, डीप ब्रेथ्स दे, माइंड बढ़िया काम करेगा। पेपर कैसा भी आए, चाहे टफ आए चाहे इजी आए, सबके लिए आएगा। अपने को क्या करना है, अपने माइंड को एकदम रिलैक्स करके पेपर में जाना है, पेपर में जाना है, ठीक है। अब पढ़ना था जितना हमने पढ़ लिया, अब वहां पे जो एग्जाम में आएगा हमारा प्रेजेंस ऑफ माइंड ही हमारा वहां पे काम आएगा। पेपर प्रेजेंटेशन परफेक्ट होना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट परफेक्ट होना चाहिए। जिन क्वेश्चन में कॉन्फिडेंस है वो पहले करो, क्वेश्चन नंबर वन लास्ट में करो, ठीक है। यहाँ पे अगर टाइम लास्ट में ऐसा होता है कहीं शॉर्ट पड़ रहा है, केस स्टडीज वगैरह है, तो अपने देख लेने का नीचे आके कि क्वेश्चन क्या है, उन क्वेश्चन के दो पांच पॉइंट्स है तो उसमें से दो तीन तो बड़े इजी होते हैं, वो अपन फटाफट क्या कर सकते हैं, एटलीस्ट उतना तो आंसर करके आओ, वो छोड़ना नहीं है। और शुरू से ध्यान रखोगे एक पेपर कंप्लीट करने का तो पेपर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, टाइम मैनेजमेंट एकदम प्रॉपर, प्रेजेंटेशन एकदम प्रॉपर, सेक्शंस वगैरह प्रॉपरली कोड करना है, अंडरलाइन प्रॉपर करना है, वर्किंग नोट्स प्रॉपरली लिखना है, कैलकुलेशंस अपने मन में नहीं करने, ब्रैकेट में वहां पे लिख करके आने, एग्जामिनर को बताओ जो जो आता है सब कुछ वहां पे अच्छे से लिख करके आओ, ठीक है। Paper presentation, time management, confidence, तीनों चीजें बिल्कुल अच्छे से रखो। All the very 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 best बेटा, एग्जेम्पशन लेके आओगे, पेपर पूरा अच्छे से लिखोगे तो, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे से कॉन्फिडेंस बढ़िया रखो, माइंड को रिलैक्स करो और क्या करो, पेपर देने जाओ। Success will be yours. All the best बेटा, बाय बाय।